जय हिंद। अगर आप एक वीडियो शूट करते हैं, एडिट उसमें करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए मस्ट है, लास्ट तक वॉचिंग करना। मेरा इस वीडियो में टॉपिक ये है कि अगर आप Kimemaster से बैकग्राउंड चेंज करते हैं तो बैकग्राउंड चेंज करते वक्त वहां पे बहुत सा दिक्कत होने लगता है, परेशानी होने लगता है। ये परेशानी आपको होने लगता है क्योंकि बैकग्राउंड में आप जो चेंज करते हैं ना, वो आपका पूरी तरह से चेंज नहीं हो पाता है। जैसे मैं किनारे किनारे आपका ये जो भी बैक रह बैकग्राउंड में रहता है वो आपका किनारे किनारे में आपका पूरा क्लियर नहीं हो पाता है। ऐसे मतलब थोड़ा वो डॉट टाइप के रहता है, मतलब डॉट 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 ऐसे इस टाइप से रहता है किनारे किनारे, ये आपका फेस में भी क्लियर नहीं आ पाता। मतलब बैकग्राउंड जो होता है ना, एक जैसा हाई क्वालिटी का कोई वीडियो देखते हैं तो उन लोगों का भी बैकग्राउंड चेंज किया हुआ रहता है, लेकिन उनका समझ में नहीं आता है कि ये बैकग्राउंड किस टाइप से चेंज किया, मतलब समझ ही में नहीं आता। और एक होते हैं ना कि बैकग्राउंड जब चेंज करते हैं तो उनका किनारे किनारे से पता चलते रहता है, तो वो पता चलने के कारण ये है कि सही से उनका मतलब एडिट नहीं कर पाते हैं Kimemaster में जाके। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बिल्कुल ही परफेक्ट, जो आपका परफेक्ट पूरा बैठ जाएगा कि आपको किस टाइप से चेंज करना है, किस टाइप से एडिट करना है। डॉट टाइप के या कोई भी आपको ब्लर टाइप के आ जाता है तो आपको नहीं हो पाएगा। आपको जैसा फेस है बस बैकग्राउंड आपका बिल्कुल ही फ्रेश लगेगा। ठीक है, आपको इस वीडियो में एडिट करने का बैकग्राउंड बिल्कुल परफेक्ट चेंज करने का तरीका बताऊंगा और किनारे में जो आपका प्रॉब्लम होने लगता है वो प्रॉब्लम को भी मैं इस वीडियो में दूर करूंगा। तो सबसे पहले ये बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि देखिए, सबसे पहले आपका फेस पे लाइट अच्छा होना चाहिए, फेस पे लाइट अच्छा होना चाहिए, कैमरा थोड़ा आपका अच्छा होना चाहिए, मोबाइल भी थोड़ा अच्छा होना चाहिए, क्योंकि लो क्वालिटी रहता है ना तो उसके हिसाब से किनारे किनारे में फिर आपका दिक्कत होने लग जाता है। इसीलिए आपका फेस पे क्लियर आपका लाइट आना चाहिए। दूसरा आपका जो बैकग्राउंड होना चाहिए वो आपका ग्रीन होना चाहिए, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसी टाइप से आपका बैकग्राउंड बिल्कुल ही ग्रीन होना चाहिए। लेकिन मेरे पास भी कोई खास सेटअप नहीं है, इसीलिए मेरा भी थोड़ा किनारे किनारे में दिक्कत होने लगता है। ठीक है, मतलब कि डॉट डॉट टाइप के या धूमकेतु टाइप के उस टाइप से आने लगता है। तो मेरा आ, मतलब खास कोई नहीं सेटअप है। ये समझते हैं कि आपको किस टाइप से एडिट करना है ताकि अच्छा से अच्छा आपका हो जाए, फेस और बैकग्राउंड आसानी से चेंज हो जाए।
Kimemaster में आप आते हैं तो इस तरह से आपको आइकन देखने को मिलता है। जो सबसे पहले यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये आपका रेशियो रहता है, जो जिस रेशियो में आप चुनना चाहते हैं तो यहाँ से आप रेशियो को सिलेक्ट करते हैं। सोलह बाई नौ मैं यहाँ से रेशियो को ले लेता हूँ। अब यहाँ पे जैसे ही रेशियो मैं लिया तो उसके बाद यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आ जाता है, मीडिया, लेयर, ऑडियो, वॉइस। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हमें चूज करना होता है बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड आप ऑलरेडी पहले यहाँ से चूज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये होता है कि ऑलरेडी पहले Kimemaster में आपका बैकग्राउंड रहता है, या आप मोबाइल में डाउनलोड कर रखे हैं कोई भी बैकग्राउंड तो वो भी आप बैकग्राउंड ले सकते हैं। जैसे मैं इधर जितना भी है ये मेरा मोबाइल में है, ये मेरा मोबाइल फाइल का है जो भी, और ये Kimemaster में बैकग्राउंड यहाँ से ले सकते हैं, ये Kimemaster का बैकग्राउंड है यहाँ से। तो यहाँ से मैं कोई सा भी बैकग्राउंड ले सकता हूँ। चलिए डाउनलोड मैं ऑलरेडी पहले बैकग्राउंड कर लिया हूँ। यहाँ पे कई सारा बैकग्राउंड है जो मैं यहाँ पे एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ कोई सा भी। चलिए ये वाला मैं बैकग्राउंड ले लिया, ठीक है। अब ये वाला बैकग्राउंड लेने के बाद इसे क्या होता है, इसे खींचना पड़ता है। जितना आपका वीडियो है उसके हिसाब से आप खींचते हैं। तो मैं आपको बस दिखला रहा हूँ कि आप कैसे सेट कर सकते हैं इसे। तो तो सबसे पहले आप जिस भी बैकग्राउंड डाउनलोड किए थे उसे सबसे पहले आपको सेटिंग कर देना पड़ेगा, ठीक है। तो सेटिंग करने के लिए बैकग्राउंड के यहाँ पे ये वाले आइकन पे क्लिक करके इसे आप मतलब बड़ा छोटा कर सकते हैं और इसे पूरा मतलब परफेक्ट बना सकते हैं, ये साइज में बैठा सकते हैं। तो चलिए इसे इस पे ये वाले आइकन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद ये बैकग्राउंड को हम ये परफेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से मैं ये परफेक्ट कर दिया। और देखिए जो बैकग्राउंड आपका होना चाहिए वो अच्छी क्वालिटी में होना चाहिए, एचडी क्वालिटी में होना चाहिए। जैसे मैं ये आपका एचडी क्वालिटी में है तो यहाँ के बाद मैं इसे परफेक्ट मैं बैठा दिया। अब उसके बाद यहाँ के बाद ये वाले आइकन पे क्लिक करते हैं तो फिर से आपका वही इंटरफेस देखने को मिलता है। अब यहाँ के बाद आपको क्या करना होता है, यहाँ के बाद आप वीडियो मतलब कि यहाँ पे लाते हैं जो वीडियो में आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं। तो बैकग्राउंड चेंज करने के लिए लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। चलिए लेयर वाले ऑप्शन के बाद मीडिया में यहाँ क्लिक करना होता है। उसके बाद यहाँ पे कोई भी आप एक वीडियो ले लेते हैं जिस भी आप वीडियो का बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं। चलिए मैं यहाँ से एक वीडियो ले लिया और ये मैं सेटिंग कर रहा हूँ। चलिए ये रोटेट का ऑप्शन है, ये मैं सेटिंग कर दिया। उसके बाद ये मैं थोड़ा जूम किया क्योंकि इसके साइज के हिसाब से। अब देखिए मेनली आपको यही चीज़ सीखना है कि इस जगह पे आखिर आपका परफेक्ट आपका Backgroundकैसे हो पाएगा। तो यहाँ पे ये वाला मैं देख पा रहे हैं, ये सभी ऑप्शंस में और सबसे लास्ट में क्रोम क्रोमा की जो शो किया जा रहा है, क्रोमा की वाले ऑप्शंस पे आना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे क्रोमा की क्रोमा की पे मैं क्लिक किया, जैसे ही मैं क्रोमा पी की पे क्लिक किया तो ये वाला आइकन जो है इसे आपको इस इस टाइप से कर देना है, मतलब ये इधर कर देना है। तो जैसे ही मैं इधर किया तो ये जो है पूरा मतलब जो मेरा फेस था वो पूरा वाइट में हो गया और जो मेरा बैकग्राउंड है वो आपका ब्लैक हो गया। तो इसी टाइप से आपका भी रहेगा, ये आपका वाइट में कुछ आ जाएगा, उसके बाद ये आपका जो आपका Green Parda:How रहेगा वो आपका ब्लैक में हो जाएगा। चलिए इसे मैं कट कर दे रहा हूँ। अब उसके बाद ये आपको सेटिंग कैसे करना है, जैसे मैं यहाँ पे देख पा रहे हैं ये आपका पूरा वाइट में नहीं है, लेकिन ये बैकग्राउंड आपका ज़रूर पूरा ब्लैक में है। तो ये जो है आपका पूरा वाइट में एकदम होना चाहिए। जितना आपको वाइट में ये रहेगा और ये किनारे में जितना आपका ब्लैक रहेगा उतना समझिए कि आपका परफेक्ट आपका बैकग्राउंड सेट हो रहा है। तो जैसे मैं यहाँ पे मैं क्लिक किया और यहाँ पे देख पा रहे हैं ये वाले ट्वेंटी एट परसेंट और यहाँ पे फिफ्टी परसेंट शो किया जा रहा है। तो ये आपको सेटिंग करना है, यहाँ से यहाँ से आपको ये सेटिंग करना है कि ये आपका फेस पूरा वाइट होना चाहिए और किनारे किनारे आपका ब्लैक होना चाहिए। ये आपको यहाँ से सेटिंग करना है, इसे आगे पीछे करते हुए आपको सेटिंग करना है, ये आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से सेटिंग कर रहा हूँ, ये आगे पीछे मैं कर रहा हूँ। तो जैसे ही मैं ये आगे की पीछे किया तो अब यहाँ पे देखिए ये आपका पूरा वाइट में हो गया, मतलब कि यहाँ पे थोड़ा धुंधलाहट टाइप के था वो आपका ख़त्म हो गया है। ये पूरा मेरा जितना भी फेस था ये पूरा वाइट हो गया और किनारे किनारे में ब्लैक है। अब देखिए ये आपका परफेक्ट हो गया, मतलब कि अब यहाँ तक आपका सेटिंग हो गया है। अब चलिए फेस देखते हैं। तो फेस में देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से हमें शो मार्क्स वाले पे ऑप्शन में क्लिक करना पड़ेगा, शो मार्क्स वाले ऑप्शन पे, ठीक है। अब शो मार्क्स वाले ऑप्शन पे क्लिक किया तो ये देखिए हमारा सेटिंग हो गया, ये आपका सिंपली हो गया। मतलब कि सबसे पहले आप जो भी वीडियो को यहाँ पे लाएं Kimemaster पे और उसके बाद बैकग्राउंड चेंज करने के लिए ये वाले आपको क्रोमा की में आना पड़ता है। क्रोमा की ऑप्शन में जैसे ही आप आते हैं सबसे पहले तो क्रोमा की में ऑप्शन आने के बाद ये वाला एनेबल करना होता है। एनेबल जैसे ही आप करेंगे तो उसके बाद आपको सेटिंग करने के लिए बोलेगा, मतलब बैकग्राउंड चेंज करने के लिए। यहाँ से सिंपली आके शो मार्क्स वाले ऑप्शन में क्लिक करना पड़ेगा और उसके बाद अब परसेंटेज के हिसाब से क्या करना रहेगा कि आपका फेस जितना भी रहेगा पूरा वाइट में आपको कर देना है और ये आपका ऑलरेडी ब्लैक रहेगा, मतलब जितना आपका वाइट में पूरा अच्छे ढंग से सेट हो जाएगा तो समझिए कि उतना ही आपका परफेक्ट आपका बैकग्राउंड सेट हो जा रहा है, ठीक है। अब उसके बाद सो मार्क्स को यहाँ से हटा दीजिए, मतलब ये पूरा वाइट हो जाएगा और ये किनारे में आपको पूरा ब्लैक हो जाएगा और सो मार्क्स वाले यहाँ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपका सो पूरा फेस हो जाएगा। अब यहाँ से भी हालांकि आप कर सकते हैं डायरेक्टली यहाँ पे 37% या 58%, इसे भी अगर हम आगे पीछे करेंगे ना तो ये हो जाएगा सेटिंग, ठीक है। तो इसे आगे पीछे करने में बहुत ही गड़बड़ होने लगती है, तो वो होता है कि आपको ये सो मार्क्स को करने के बाद ये आपका पूरा ब्लैक हो जाएगा, तो इससे आप आसानी से कर लेते हैं, ठीक है। अब सो मार्क्स कर दिया, अब यहाँ पे देख पा रहे हैं मैं क्लिक करिया और उसके बाद ये मेरा वीडियो चलना शुरू हो गया।
जय हिंद। इस वीडियो में देखेंगे कि फेसबुक पेज पेज के आप।
तो सिंपली आपको ऐसे ही करना है, क्रोमा की में आना पड़ेगा। क्रोमा की में जैसे ही आके क्लिक करते हैं तो उसके बाद सो मार्क्स वाले ऑप्शन मतलब ये वाले पे आपको क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको पूरा वाइट देखने को मिलेगा, ये आपका बैकग्राउंड रहेगा वो आपका ब्लैक हो जाएगा। जो ये आपका फेस पूरा वाइट कर देना है और बैकग्राउंड आपका ब्लैक पूरी तरह से हो जाएगा। उसके बाद सो मार्क्स वाले ऑप्शन पे इस पे क्लिक करते हैं तो ये आपका फेस में पूरा सेटिंग हो जाएगा, इस टाइप से आपका बैकग्राउंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड सेट करने के लिए सीखे। अब मैं यहाँ पे दो तीन और भी ऑप्शन का मतलब आपको बता दे रहा हूँ। जैसे मैं यहाँ पे इस जगह पे देख पा रहे हैं अल्फ़ा ओपेसिटी, अल्फ़ा ओपेसिटी में होता है ना कि ये आपका कम हो जाएगा, इससे जितना आप नीचे लाएंगे उतना ये आपका ये फेस यहाँ पे कम होते जाएगा, ठीक है। दूसरा मैं आपको और भी ऑप्शन बदला रहा हूँ। यहाँ पे देख पा रहे हैं कलर फिल्टर्स, यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं आप अपना फेस का जो भी। यहाँ से देखिए ये आपका चेंज होते जा रहा है इस टाइप से, जैसा आपको सेट हो रहा है उसके हिसाब से आप कर सकते हैं, ठीक है। बाकी नन यहाँ पे आप आ गए, फिर वही आपका आ गया। फिर और भी ऑप्शन का मतलब मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरा यहाँ पे देख पा रहे हैं कलर एडजस्टमेंट, कलर एडजस्टमेंट में यहाँ से आप कलर एडजस्टमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे देखिए ये आपका थोड़ा कम हो गया फेस, अगर फेस पे आपको लग रहा है कि ज़्यादा ये है तो यहाँ से आप कम कर सकते हैं, या आपको फेस पे कम लाइट है तो यहाँ से आप ऊपर कर सकते हैं, 78% इस टाइप से दिखा रहा है। और ये आपको कम करना है तो यहाँ से माइनस जाएगा, यहाँ से भी आप आगे पीछे ये सेट पूरा मतलब सेट कर सकते हैं, बाल वगैरह जो भी यहाँ से आप कर सकते हैं। ये सेटिंग करने का तीन ऑप्शंस है कलर एडजस्टमेंट में जब आप जाएंगे। तो ये मेरा ये इस वीडियो में यही बताने का पर्पस था कि आप कैसे बैकग्राउंड सेट कर सकते हैं। दो तीन भी और भी मैं सेटिंग शेयर कर दिया। अगर आपको किसी भी तरह का मन में सवाल चल रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। उस I hope जो मैं इस वीडियो में आपके साथ जानकारियाँ शेयर किया वो आपको समझ में आ रहा होगा किस टाइप से बैकग्राउंड आप परफेक्ट सेट कर सकते हैं।
चेंज करना चाहते हैं, उसमें परिवर्तन लाना चाहते हैं, तो बहुत सा जो यूज़र होते हैं वो फेसबुक पर डायरेक्टली जाके फेसबुक पेज।
फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।